हेलो दोस्तों, Bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर मैं आप सभी के लिए भूतों की कुछ और सच्ची डरावनी कहानियाँ लेकर आ गया हूँ। तो अगर आपको सच्ची डरावनी कहानियाँ सुनना पसंद है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी आज की कहानियों की ओर और डर को बेहद करीब से देखते हैं। मेरा नाम दिवाकर है। यह मेरे चाचा और उनकी वाइफ के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात तब की है जब मेरे चाचा ने एक नया घर खरीदा था और अपनी वाइफ के साथ उसी घर पर शिफ्ट हो गए थे। उस नए घर के बारे में मेरे चाचा को ज़्यादा मालूमात तो नहीं थी। दरअसल उनको एक अच्छा सा घर खरीदना था और जब उनके किसी जानने वाले ने उन्हें उस घर का पता बतलाया तो चाचा घर देखने गए और उनको वो घर पसंद आ गया। तो उन्होंने उस घर को खरीद लिया और अपनी वाइफ को साथ लेकर उसी घर पर शिफ्ट हो गए। चाचा बताते हैं कि उनका उस घर पर पहला दिन तो काफ़ी अच्छा रहा, मगर अगले दिन जब वो ऑफिस जा रहे थे तो उन्होंने देखा किचन में उनकी वाइफ यानी चाची खाना बना रही थी। तो उन्होंने चाची से कहा कि टेबल पर खाना लगा दो, मैं हाथ धोकर आता हूँ। फिर चाचा हाथ धोने के लिए गए तो उन्होंने देखा चाची नहा धोकर के बाथरूम से बाहर निकल रही थी। वो देखकर चाचा को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ और उन्होंने हैरानी से चाची से पूछा कि तुम तो किचन में थी ना? तो चाची ने जवाब दिया कि नहीं तो, देख नहीं रहे, मैं नहा धोकर बाहर निकल रही हूँ। चाची की बात सुनकर चाचा भागकर किचन की तरफ गए। चाची भी उनके पीछे गई। जब वो लोग किचन के पास पहुंचे तो क्या देखते हैं कि किचन में तो कोई भी नहीं था, मगर किचन में रखा सारा सामान ज़मीन पर बिखरा पड़ा था। वो देखकर चाचा बहुत घबरा गए, मगर उन्होंने चाची से कुछ कहा नहीं और ऑफिस चले गए। फिर उसी रात जब चाचा अपने कमरे में सो रहे थे तो आधी रात अचानक उन्हें अपना शरीर बेहद भारी लगने लगा। चाचा ने हड़बड़ाकर आंखें खोली और तब चाचा बताते हैं कि उन्होंने जो देखा वो देखकर उनकी चीख निकल गई। उन्होंने देखा कि एक धुंधला सा साया उनके ऊपर बैठा उनका गला दबा रहा था। वो देखकर चाचा इतना डर गए कि डर के मारे वहीं बेहोश हो गए। अगले दिन जब उन्हें होश आया तो वो अपने कमरे में बेसुध पड़े थे और होश में आते ही उन्हें रात की सारी बातें याद आ गई।
और उनके पसीने छूटने लगे। चाचा बताते हैं कि उन्हें जल्द से जल्द चाची को रात की सारी बात बताकर उस घर से निकलना था, तो वो भागकर चाची के कमरे की तरफ गए और जब वो चाची के कमरे में पहुंचे तो चाची उनके कमरे में नहीं थी। ये देखकर चाचा बहुत घबरा गए और चाची को आवाज़ देते हुए पूरे घर में ढूंढने लगे और तभी चाचा की नज़र छत के दरवाजे पर पड़ी। छत का दरवाज़ा खुला हुआ था। चाचा को लगा कि शायद चाची छत पर हैं, तो वो भागते हुए छत में पहुंचे और घर की छत पर पहुंचकर चाचा ने जो देखा वो देखकर चाचा के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई और वो लड़खड़ाकर ज़मीन पर गिर पड़े। छत पर चाची की लाश बेहद ही विवस्त्र हालत में पड़ी थी। चाची का सिर दो हिस्सों में फटा हुआ था और आंखें बाहर निकली हुई थी। छत पर हर तरफ चाची के मांस के लोथड़े बिखरे पड़े थे। देखने से ऐसा लग रहा था मानो कोई चाची को उनके कमरे से घसीटकर छत पर ले गया और उनके मांस को नोच नोच कर खा गया। रो रो कर चाचा का बुरा हाल हो गया और रोते बिलखते हुए चाचा ने पुलिस को कॉल किया। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बाद बात इसी नतीजे पर पहुंची कि ये किसी जंगली नरभक्षी जानवर का काम है, मगर चाचा को पूरा यकीन था कि ये किसी जानवर का काम नहीं है। उस रात की बात कई दिनों बाद भी चाचा के दिलो दिमाग पर हावी थी। वो घर तो चाचा ने उसी दिन छोड़ दिया था, लेकिन अभी भी चाचा को लग रहा था कि चाची की मौत के पीछे उसी साये का हाथ है जिससे उस रात चाचा का सामना हुआ था। तो चाचा एक पहुंचे हुए मौलवी से मिले और उन्हें पूरी बात बताई। चाचा की बात सुनकर मौलवी साहब ने बताया कि उस घर पर एक खतरनाक जिन्न का साया है जिसने तुम्हारी पत्नी को मौत के घाट उतार दिया। और आगे मौलवी साहब ने चाचा से बताया कि उस रात उस जिन्न के साये ने तुम पर हमला किया था, मगर तुम्हारी चीखें सुनकर तुम्हारी पत्नी भागकर तुम्हारे कमरे में आ गई। तुम तो बेहोश हो चुके थे, तो तुम्हें मरा हुआ समझकर उस जिन्न ने तुम्हारी पत्नी को अपनी चपेट में ले लिया मौलवी साहब की बात सुनकर चाचा के रोंगटे खड़े हो गए और उन्होंने मौलवी साहब से उनकी जान उस जिन्न के साये से बचा लेने को कहा। चाचा की बात सुनकर मौलवी साहब ने कहा कि अब डरने की बात नहीं है, बस अब कभी दोबारा उस घर में मत जाना, उस जिन्न की आत्मा उस घर में कैद है। मौलवी साहब की बात सुनकर चाचा की जान में जान आई। तो दोस्तों, ये थी मेरे चाचा और चाची के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम रुपेश है। ये मेरे और मेरे दोस्त विवेक के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात तब की है जब मैं और विवेक देर रात घर लौट रहे थे। रास्ते पर चलते हुए अब हम गांव के बाहर के कब्रिस्तान तक पहुंच चुके थे। कब्रिस्तान के पास पहुंचते ही मैंने मेरे दोस्त विवेक से कहा कि भाई और तेज चल, ये जगह ठीक नहीं है। मेरी बात सुनकर विवेक हंसने लगा और मुझसे बोला कि क्या यार, अव्वल दर्जे का डरपोक है तू, ये कब्रिस्तान देखकर डर रहा है, अबे भूत वूत कुछ नहीं होते। और इतना कहकर हंसते हुए विवेक ने कब्रिस्तान के सामने थूक दिया। और फिर विवेक मुझसे बोला कि देख, इस कब्रिस्तान के सामने मैंने थूक भी दिया और मैं यही हूँ, आज देखते हैं कि भूत मेरा क्या उखाड़ते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही है कि ऐसी जगहों पर थूकने या फिर पेशाब करने से उसका अंजाम कितना भयानक हो सकता है। विवेक की इस हरकत से मैं बेहद ही घबरा गया और समझ गया कि अब कुछ बहुत गलत होने वाला है। और फिर मैं विवेक को घसीटकर गांव ले जाने लगा। मगर अभी मैं विवेक को लेकर कुछ दूर आगे बढ़ा ही था कि तभी मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लथपथ हो गया। मैंने देखा कि वो कब्रिस्तान भी हमारे साथ साथ ही चल रहा था। वो देखकर मैं और विवेक दोनों बेहद घबरा गए और पूरी जान लगाकर हम वहाँ से भागने लगे। और फिर भागते भागते मैं गांव पहुंच गया और फिर मैंने विवेक को आवाज़ देते हुए मेरे पीछे देखा।
तो मैंने देखा कि विवेक मेरे साथ नहीं था। वो देखकर मैं बेहद ही घबरा गया और फिर मैंने फ़ौरन सारी बात गांव के लोगों को बताई। मेरी बात सुनकर सभी गांव वाले भी सकते में आ गए और फ़ौरन उस कब्रिस्तान की तरफ भागे। मैं भी गांव वालों के साथ कब्रिस्तान की तरफ भागा और फिर जब मैं सभी गांव वालों के साथ कब्रिस्तान के पास पहुंचा तो मैंने जो देखा वो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने देखा कि विवेक की मौत हो चुकी है और उसकी लाश उसी कब्रिस्तान के सामने इतनी विभत्स हालत पर पड़ी थी कि उसको एक नज़र देख पाना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। विवेक की आंखों की पुतलियां नहीं थी और उसके मांस के लोथड़े रास्ते पर इधर-उधर बिखरे पड़े थे। दोस्तों, वैसे तो इस घटना को हुए अब काफ़ी वक्त गुजर गया है, मगर आज विवेक की मौत पूरे गांव में एक रहस्य बनी हुई है। दोस्तों, आपको क्या लगता है विवेक की मौत कैसे हुई होगी? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, ये थी मेरे और विवेक के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम योगिता है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात आज से तकरीबन ढाई साल पहले की है। दरअसल उन दिनों मैंने कोचिंग ज्वाइन कर रखी थी। कोचिंग पढ़ने के लिए मैं शाम के करीब छः बजे मेरे घर से निकलती थी और रात आठ बजे तक वापस घर के लिए लौटती थी। मुझे पता था कि मेरी कोचिंग का टाइम काफ़ी लेट है और मुझे रात में सफ़र करना बिल्कुल पसंद नहीं है, मगर मैं जहाँ रहती हूँ उस पूरे इलाके में सिर्फ वही एक ढंग की कोचिंग क्लास थी। इसीलिए मुझे मजबूरन अपने कोचिंग टीचर के बताए टाइम के मुताबिक ही जाना होता था। खैर, उस रात कोचिंग पढ़कर मैं वापस अपनी स्कूटी से मेरे घर लौट रही थी। उस वक्त रात के आठ बज रहे थे। कोचिंग से लौटते हुए अब तक मैं लगभग आधे से ज़्यादा सफ़र तय कर चुकी थी। उस रात रास्ते पर ट्रैफिक कम था, इसीलिए मैं स्कूटी को कुछ ज़्यादा ही तेज़ चला रही थी। फिर कुछ दूर और आगे जाने के बाद मैंने देखा रास्ते पर कुछ काम चल रहा था। मैंने स्कूटी की स्पीड कम की और जब मैं रास्ते पर काम कर रहे उन लोगों के पास पहुंची तो मेरे पूछने से पहले ही उनमें से एक आदमी ने कहा कि मैडम, ये रास्ता बंद है, थोड़ा पीछे जाने पर एक शॉर्टकट है, आप उधर से चली जाओ। उस आदमी की बात सुनकर मैं काफ़ी परेशान हो गई, क्योंकि मैं इससे पहले कभी उस शॉर्टकट वाले रास्ते से नहीं गई थी। पता नहीं वो रास्ता कैसा होगा। मैं ये सब सोच ही रही थी कि तभी मैंने देखा एक कार भी उसी शॉर्टकट से होकर जा रही थी। मैंने देर न करते हुए उसी कार के पीछे अपनी स्कूटी लगा ली और उस शॉर्टकट की तरफ बढ़ गई। कुछ ही समय में मैं उस शॉर्टकट वाले रास्ते के काफ़ी अंदर पहुंच चुकी थी। कार अभी भी मेरी स्कूटी के सामने ही थी और मैं भी उसी कार का पीछा करते हुए वो शॉर्टकट पार कर रही थी। वो रास्ता वैसे तो ठीक ठाक था, मगर उस रास्ते पर एक अजीब सी गंध आ रही थी, जैसे किसी के मांस के सड़ने से आती है। मैंने सोचा हो सकता है ये किसी जंगली जानवर की गंध हो जो शायद यहीं रास्ते के आसपास कहीं मर गया होगा। लेकिन फिर मैं कुछ दूर और आगे गई थी कि तभी मैंने जो देखा वो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने देखा रास्ते के किनारे एक के बाद एक कई सारी इंसानी लाशें पड़ी थी। वो देखकर डर के मारे मैंने जोर की ब्रेक लगाई और वहीं रास्ते के बीचों बीच खड़ी उन लाशों को देखने लगी कि कहीं ये मेरा वहम तो नहीं है। लेकिन तभी मैंने देखा कि मेरे रुकने के साथ ही वो कार भी अचानक चलते चलते रुक गई और एकाएक पीछे की ओर यानी कि मेरी तरफ बढ़ने लगी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये सब मेरे साथ क्या हो रहा है, लेकिन मैं इतना तो समझ गई थी कि हाँ, कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। तो मैंने जल्दी से स्कूटी को यू टर्न लिया, लेकिन मैं पीछे पलटी ही थी कि मैंने देखा मेरे पीछे रास्ते पर वही लोग थे जो कुछ समय पहले मुझे उस दूसरे रास्ते पर काम करते हुए दिखे थे। उन लोगों को एकाएक इस रास्ते पर देखकर इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाती कि तभी वो लोग मेरी तरफ बढ़ने लगे और कहने लगे कि मैडम, रास्ता बंद है, अब आप यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। और इतना बोलते ही वो लोग अपने असली रूप में आ गए, जो कि इतना भयानक था कि उसे देखकर मेरी मरणतौल चीख निकल गई। उन सभी लोगों के चेहरे बुरी तरह से कुचले हुए थे और उनकी आंखें चमक रही थी, बिल्कुल किसी सफ़ेद बल्ब की तरह।
वो देखना ही था कि मुझे समझ आ गया कि ये लोग कोई इंसान नहीं बल्कि आत्माएं हैं और मैं इन आत्माओं की चपेट में हूँ। मैं ये सब सोच ही रही थी कि तभी अगले ही पल उन सभी आत्माओं ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया और मेरी तरफ बढ़ने लगी। वो देखकर मैं इतना डर गई कि डर के मारे मेरा पूरा शरीर कप कपाने लगा और मैं स्कूटी के साथ लड़खड़ाकर ज़मीन पर गिर पड़ी। और फिर इसके बाद मुझे कुछ याद नहीं रहा। मैं बेहोश हो चुकी थी। जब मेरी आँख खुली तो हल्की सुबह हो चुकी थी और मैं शॉर्टकट से पहले वाले रास्ते जिससे मैं हर रोज़ अपने घर जाती थी, उसी रास्ते के किनारे ज़मीन पर बेसुध पड़ी थी। मेरे सर पर काफ़ी दर्द हो रहा था। मैंने सर पर हाथ रखकर देखा तो मेरे सर से खून बह रहा था और तो और मेरी स्कूटी भी वहीं रास्ते के किनारे पड़ी थी। रात की सारी बातों ने मेरे दिमाग में हलचल मचा रखी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मेरे साथ हुआ क्या है। फिर जैसे तैसे मैं उठी और हॉस्पिटल जाकर मैंने अपने सर पर पट्टी कराई। फिर कुछ दिनों बाद मैं एक पीर बाबा से मिली और पीर बाबा को मैंने पूरी बात बताई। तो मेरी बातें सुनकर पीर बाबा ने कहा कि बेटा वो छलावा था। और फिर पीर बाबा ने एक धागा मेरे हाथ पर बांधते हुए मुझसे कहा कि तुम्हारे सितारे बहुत मजबूत हैं, इसीलिए तुम्हारी जान बच गई, वरना जो भी छलावे की चपेट में आ जाता है वो जिंदा नहीं बचता। पीर बाबा की बात सुनकर मैंने भगवान से मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद कहा। दोस्तों, उसके बाद कभी दोबारा मेरा सामना ऐसी चीज़ों से तो नहीं हुआ, लेकिन आज भी जब मैं उस घटना को याद करती हूँ तो सहम जाती हूँ। तो दोस्तों, ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम सुजीत है। मैं आपको एक सच्ची कहानी बताने जा रहा हूँ जो मेरे दादाजी के साथ हुई थी। ये बात उस समय की है जब मेरे दादाजी की उम्र चौंतीस पैंतीस साल थी। दादाजी गांव में रहते थे और खेती किया करते थे। ये बात तब की है जब एक रात मेरे दादाजी खेत में पानी दे रहे थे तो खेतों में पानी देते हुए उन्हें काफ़ी रात हो गई थी। रात के तकरीबन नौ बज चुके थे। मेरे दादाजी अभी खेतों में पानी दे ही रहे थे कि तभी उन्हें ऐसा लगा कि कोई उन्हें आवाज़ देकर बुला रहा है।
तो आवाज़ सुनने के लिए उन्होंने काम करना बंद कर दिया और जब दादाजी ने इधर उधर खेतों की तरफ देखा तो उन्हें वहाँ कोई नहीं दिखाई दिया। तो इसे अपना वहम समझकर वो वापस अपने काम में लग गए। लेकिन तभी फिर से किसी ने उन्हें आवाज़ दी। इस बार आवाज़ उनके काफ़ी पास से आई थी और ऐसा लग रहा था जैसे कोई उन्हें उनके पीछे से आवाज़ दे रहा हो। तो दादाजी ने पीछे पलट कर देखा तो इस बार भी पीछे कोई नहीं था। तो इस पर दादाजी को तेज गुस्सा आ गया और उन्होंने गुस्से में वहाँ जो कोई भी है उसे उनके सामने आने के लिए बोला। दादाजी बताते हैं कि उन्होंने इतना बोला ही था कि तभी उनके पास का एक आम का पेड़ जोरों से हिलने लगा, ऐसा कि जैसे अभी ज़मीन से उखड़ जाएगा। वो देख के दादाजी बहुत डर गए और वहाँ से भागने लगे। लेकिन तभी उन्हें ऐसा लगा कि कोई और भी उनके साथ उनके पीछे भागता हुआ आ रहा है। तो इस पर दादाजी पूरी ताकत लगाकर वहाँ से भागने लगे। लेकिन अभी वो कुछ दूर और आगे गए ही थे कि तभी किसी अदृश्य चीज़ ने उनकी गर्दन पकड़ ली और एक झटके से उन्हें खेतों पर पटक दिया। खेत पर गिरते ही दादाजी के हाथ पर बहुत गहरी चोट आ गई और वो जोर जोर से चीखते हुए अपने भाइयों को उनकी मदद के लिए बुलाने लगे। दरअसल खेत से कुछ ही दूरी पर दादाजी का घर था, तो इसी उम्मीद में कि कोई उनकी आवाज़ सुन लेगा, वो पूरी जान लगाकर चीखने चिल्लाने लगे। लेकिन तभी लेकिन तभी दादाजी ने देखा कि उस अदृश्य चीज़ ने आकार लेना शुरू कर दिया और मेरे दादाजी के देखते ही देखते उस अदृश्य चीज़ ने एक खबीस का रूप ले लिया और वो खबीस इतना भयानक था कि उसे देखकर मेरे दादाजी के रोंगटे खड़े हो गए और वो इतना डर गए कि डर के मारे वो उस खबीस के सामने रोने गिड़गिड़ाने लगे। लेकिन उस खबीस ने उनकी गर्दन पकड़ ली और वो उन्हें घसीटकर उसी आम के पेड़ के पास ले गया। डर के मारे दादाजी का पूरा शरीर कपकपा रहा था और वो रोते बिलखते हुए उस खबीस के सामने हाथ जोड़ने लगे और उससे कहने लगे कि मुझे छोड़ दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। दादाजी की बातें सुनकर उस खबीस ने मेरे दादाजी को छोड़ दिया और फिर वो खबीस मेरे दादाजी से बोला कि तेरे पास जो तम्बाकू है वो मुझे दे दे। उसकी बात सुनकर डरते हुए दादाजी ने अपनी जेब से तम्बाकू की पुड़िया निकाली और उस खबीस को दे दिया। तंबाकू लेते ही वो खबीस दादाजी से बोला कि फिर कभी यहाँ आना तो मेरे लिए तंबाकू लेकर आना और इसी आम के पेड़ के पास छोड़ जाना, वरना अगली बार तंबाकू की जगह मैं तुझे खाऊंगा। इतना बोलकर वो खबीस उसी आम के पेड़ में समा गया और दादाजी बिना वक्त गंवाए वहाँ से निकल गए। मेरे दादाजी बताते हैं कि फिर जब भी कभी वो उस खेत में गए तो उस खबीस के लिए एक पुड़िया तम्बाकू ज़रूर ले जाते थे और उस तम्बाकू को उसी आम के पेड़ के नीचे रख देते थे। और दोस्तों, इसके बाद फिर कभी दोबारा मेरे दादाजी का सामना उस भूखे खबीस से नहीं हुआ। तो दोस्तों, ये थी मेरे दादाजी के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना।